बड़ी फैमिली के लिए बड़ी कार यहाँ पर 6 और 7 सीटर सेगमेंट में काफी अच्छी अच्छी कार्स मौझूद हैं जो लगबग 9 से 15 बीस लाग रुपे के बजट में आ जाती हैं और सेल्स भी काफी अच्छी हो रही है तो इस सेगमेंट में आने वाली 15 बेस सेलिंग कार्स कौन सी हैं बताएंगे आपको आज की इस वीडियो में साथ ही इनके लेटेस्ट एक्छी रूम प्राइज़ भी आपको बताएंगे तो देखते रहिए ओके कार्ट 247 यूट्यूब चनल शुरू करते हैं 15 पोजिशन पर आने वाली मारूती सुजूकी इन्विक्टो के साथ 366 यूनिट्स विक्टी है ये एक हाइबर्ड एम्यूवी है एलेक्ट्रिक प्लस पेट्रोल सेवन और एट सी तक अंट्रिक्रेशन में आती है 25 लाग तीन हजार रूपे दे प्राइस शुरू होती है और 28 लाग 70 हजार रूपे तक जाती है इतनी बड़ी गारी होन करें तो 10,44,000 रूपे दे प्राइस शुरू होती है और 13,73,000 रूपे तक जाती है यहाँ पर पेट्रोल के साथ CNG का भी इंजन आप्शन मिल जाता है CNG पर slightly waiting period आपको देखने को मिलता है 13 पोजिशन पर हुंडेल गजार 1290 यूनिट्स विक्टे हैं फरवरी 2024 में ये 6 और 7-seater configuration में आने वाली SUV है और हो सकता है कि इस साल इसका कोई facelift version आपको देखने को मिले 16,47,000 रूपे दे प्राइस शुरू होती है और 21,28,000 रूपे तक जाती है पेट्रोल और डीजल दोनों ही engine option के साथ मिल जाती है 12 पोजिशन पर MG हेक्टर 1826 यूनिट्स विक्टे हैं 2014 में यहाँ पर slightly price cut देखने को मिला है इसमें और अब MG Hector Plus की price शुरू होती है 17,00,000 रूपे से और 22,88,000 रूपे तक जाती है इसमें भी आपको पेट्रोल और डीजल दोनों ही engine option मिल जाते हैं यह काफी feature rich SUV है 6 और 7-seater configuration में मिल चाती है और road presence के मामले में भी एक काफी premium feel देती है इसके बाद रेनो की ट्राइबर 11 पोजिशन पर 205 यूनिट्स बिक्के हैं फरवरी 2024 में रेनो ट्राइबर एक M.E.V. है 7-seater configuration में आती है 6,00,000 रूपे दे प्राइस शुरू होती है और 8,98,000 रूपे तक जाती है कम बजट में एक decent से M.E.V. आपको मिल रही है य जाड़ सफारी केवल डीजल इंजन आप्शन में ही मिलती है मैनूल और आटमेटिक ट्रांस्मिशन में काफी सारे next level features इसमें मिल जाते हैं ओर आल देखा जाये तो काफी modern और futuristic लूप दिया गया है इसको इसकी वज़े से इसकी road presence काफी शांदार लगती है और आप recently इसमे यूनिट्स के साथ फरवरी में Toyota Fortuner एक प्रीमियम सेवन सीटर SUV है मारकेट में फिलाल इसकी राइवल है Gloster लेकिन इसके आसपास भी इसकी सेल्स नहीं हो पाती Fortuner में आपको 4X2, 4X4 दोनों ही मिल जाते हैं साथ ही साथ यहाँ पर आपको petrol और diesel engine option दोनों ही मिल जाते हैं 33,43,000 रुपे दे Fortuner की प्राइस शुरू होती है और 51,44,000 रुपे तक जाती है 8 पोजिशन पर Maruti Suzuki XL6 4,093 यूनिट्स पिके हैं 6 सीटर कंटरिकेशन में आती है 11,61,000 रुपे दे प्राइस शुरू होती है 14,77,000 रुपे तक जाती है इसमें आपको petrol के साथ CNG का engine option भी मिल जाता है 7 पोजिशन पर Kia Currens 4,832 यूनिट्स पिके हैं ये एक M.U.V है पेट्रोल और डीजल दोनों ही engine option में मिल जाती है 10,45,000 रुपे दे प्राइस शुरू होती है और 19,45,000 रुपे तक जाती है 6 पोजिशन पर X.U.V 7.00 6,546 यूनिट्स बेके हैं X.U.V 7.00 के 6 और 7 सीटर वर्जन की प्राइस की बात करें तो शुरूआत होती है 17,99,000 रुपे से और टॉप वेरेंट के लिए 26,99,000 रुपे तक जाती है इसके बाद टोयोटा की इनोवा 5 पोजिशन पर 8,481 यूनिट्स के साथ में इनोवा किस्टा की बात करें तो 19,99,000 रुपे दे प्राइस शुरू होती है 26,000 रुपे तक जाती है ये केवल डीजल वर्जन में आती है केवल मैनुल ट्रांस्मिशन में इनोवा हाई क्रॉस की बात करें ये पैट्रोल में ही देखने को मिलती है साथी साथ टॉप वेरियंट्स में इसका स्ट्रॉंग हैबिड इंजन आप्शन मिल जाता है ये केवल आटोमेटिक में ही आती है 19,67,000 रुपे दे प्राइस शुरू होती है और 10,91,000 रुपे तक जाती है इसका नियो वर्जन भी आता है महिंद्रा बॉलेरो नियो इसका जो 1.5 लिटर का डीजल इंजन है वो जाला पावफुल है 100BHP की मैक्सिमम पावर जनरेट करता है हलाकि दोनों ही बॉलेरो केवल डीजल इंजन में और केवल मैनूल ट्रांस्मिशन में ही मिलती है बॉलेरो नियो की प्राइज 9,90,000 रुपे दे शुरू होती है और 12,16,000 रुपे तक जाती है इसके बाद मारूती सुदुकी एको थर्ड पोजिशन पर वेन सेगमेंट की गाड़ी है 12,147 उनिट बिके है इसके 7-seater वर्जन की प्राइज शुरू होती है 5,61,000 रुपे से और यहां पर देखा जाया तो वेन सेगमेंट में अकेली गाड़ी रह गई है सेकिंड पोजिशन पर महिंद्रा स्कॉप्यो 15,051 उनिट बिके है स्कॉप्यो क्लासिक की बात करें तो यह केबल डीजल इंजन आप्शन में आती है साधी साथ केबल मैनूल ट्रांस्मिशन में यह 7 और 9-seater configuration में मिल जाती है 13,69,000 रुपे दे प्राइस शुरू होती है 17,35,000 रुपे तक जाती है वही महिंद्र स्कॉप्यो एन भी आती है इस कॉप्यो एन में पेट्रोल और डीजल दोनों ही इंजन आप्शन मिल जाते है यह 6 और 7-seater configuration में मिलती है यहाँ पर 4-4 का भी आप्शन आपको मिल जाता है इस कॉप्यो की प्राइस शुरू होती है 13,60,000 रुपे से और टॉप वेरिंट के लिए प्राइस जाती है 24,54,000 रुपे तक साथ इसाथ इसका रिसेंटली एक Z8 Select वेरिंट लाँच किया गया है जो काफी value for money वेरिंट माना जा रहा है नमबर वन पोजिशन पर आई है इस सेग्मेंट में मारूती सुदुकी अर्डिगा 15,519 युनिट्स बिके है फरवरी 2024 में अर्डिगा आपको पेट्रोल के साथ CNG आप्शन में भी मिल जाती है 7-Seater MUV है यहाँ पर इसकी प्राइस की बात करें तो 8,79,000 रुपे दे प्राइस श्रूव होती है और 13,03,000 रुपे तक जाती है इसके भी CNG version पर slightly थोड़ा सा waiting period देखने को मिलता है हाला कि एक value for money MUV है और market में इसको काफी पसंद भी किया जाता है इसलिए इसकी sales लगतार बनी रहती है तो फिलाल इस वीडियो के लिए बस इतना ही सबसे जादा बिकने वाली SUV सबसे जादा बिकने वाली hatchback और यहाँ पर हमने भारत की 25 सबसे जादा बिकने वाली गाड़ियों का वीडियो भी बना दिया है वो सबी वीडियो आपको इसी चैनल पर देखने को मिल चाहेंगे थैंक यू फो वाचिंग